जो आगर थे आपका हमारे Health and PTT चैनल में, प्लीज सब्सक्राइब केजिए हमारे YouTube चैनल को और बेल आगन पर दबाईए हमारे लेटेश और इंटरेशनी वीडियो सबस्ते पहले देखने के लिए बार ऐसा होता है कि पुरुष संभूग के लिए तयार होता है लेकिन महिला तयार नहीं होती है महिला संभूग करने से बचने के लिए अनिक तरह के बहाने बनाने लगती है दोस्तों महिलाओं का संभूग से बचने के लिए इस तरह के बहाने बनाने का कारण होता है दोस्तों अक्सर देखा गया है कि महिलाएं पती हो या प्रेमिका सब के सामने ऐसे ही बहाने बनाती है दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपकी प्रेमिका या पत्नी ऐसे बहाने ना बनाएं और वो खुद ही बोले संभूब के लिए जी हाँ, ऐसा हो सकता है आज की इस बीडियो में हम आपको खुछ ऐसा घरेलू मुस्खा बताने जा रहे हैं जिसको आप कभी भी अगर अपने प्रेमिका या पत्नी को खिला या पिला देते हैं तो बहाद 10 मिनट में ही संभूब के लिए आपको बुलाने लगेगी तो दोस्तों इस पूरी वीडियो को इंग तक देखें और अपने दोस्तों को भी शेर चलिए अब जानते हैं नमबर एक दोस्तों एक गिलाश दूद में 10 ग्राम किश्मिश और 2 ग्राम दालचीनी का पाउडर मिलाकर पिलाने से स्त्री में कामेच्छा जाग जाती है और मात्र कुछ दिनों तक यह नुस्खा देने से आपकी महिला पार्टरन को कामवेग होता है और बह रोजाना संभूब करने के लिए लालायत रहती है नमबर दो, बादाम, किश्मिस और मुनक का तीनों चीजों को रात में पानी में बिगो कर रख दे और सुबह हुने पर ये चीजे पत्मी को नास्ते में खिलाएं, यह चीजे महिलाओं में कामवेग को बढ़ाती है और उनको संभूब के लिए पागल करने में एहम भूमिका अदा करती है दोस्तों हर रोज दो खजूर खिलाने से भी महिलाओं में जबरदस्त काम इच्छा पैदा होती है अगर आप संभूब के बाद 15 ग्राम गुड अपने महिला पार्टन को खिलाते हैं तो इससे उनको कमजोरी भी नहीं आएगी और दुबारा से संभूब के लिए जल्दी मुन बनेगा अगर आपकी पत्नी अंडा खाती है तो रोजाना रात में सोने से पहले आधा उबला हुआ अंडा आधा चम्मच अदरक का रस को एक चम्मच शेहद के साथ एक महिने तक खिलाएं उसके बाद आपकी पत्नी के अंदर इतनी गर्मी पैदा हो जाएगी कि वह बिना संभूब किये आपको छोड़ेगी नहीं अगर एक दूसरे में प्यार नहीं है तो कोई भी वॉष्टी काम दोस्तों अगर आपको आज का हमारे वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे इस चानल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इस वीडियो के नीचे दिये रेड बटन को दबा कर प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए धन्यवाद